नमस्कार दोस्तों, smart fantasy यूट्यूब चैनल की और एक नया वीडियो पर आप सबका दिल से बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले तो उन सभी भाइयों को बहुत बहुत कंग्रेचुलेसन जिन्होंने काल का हमारा प्रेडिक्शन को यूज करके काल का तमिलनाडु प्रीमियर लीग की मैच में ढेर सारा पैसा कमाया। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को प्रूफ्स दिखाना चाहता हूं, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो अभी मैं जिस समय ये वीडियो शूट कर रहा हूं अभी तमिलनाडु प्रीमियर लीग का फर्स्ट हाफ खत्म हो गया और सेकेंड इनिंग का चार दशमलव तीन ओवर में रनिंग में चल रहा है। और उसके दौरान दोस्तों हमारा जो पोजीशन है ना वो है रैंक वन और पॉइंट्स का डिफरेंस आप लोग देख सकते हो, हमारा पॉइंट है चार सौ उनचालीस पॉइंट फाइव और ओपोनेंट का दोस्तों तीन सौ बाईस, लगभग एक सौ बीस पॉइंट आगे है हमारा टीम। और सेम टू सेम वही टीम दोस्तों मैं अपना टेलीग्राम चैनल पर आप लोगों को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया था। आप लोग टीम का टाइम भी देख लो, सात बजकर पाँच मिनट में मैं आप लोगों को टीम प्रोवाइड किया था, लिख दिया था स्मॉल लीग फाइनल टीम। आप लोग कंपेयर कर लो, यही टीम है दोस्तों, four three nine point five point है, आप लोग यहाँ पर भी देख सकते हो। और टीम दोस्तों कंपेयर कर लो, सेम टीम में प्रोवाइड किया था जो कि अभी एक सौ बीस पॉइंट लीड कर रहे हैं, ठीक है, मतलब वन साइडेड हम लोग जीत रहे हैं। और दोस्तों एक टी टेन का भी मैं आप लोगों को मैच का टीम प्रोवाइड किया था, इसमें भी मैंने दोस्तों लगभग साठ हज़ार का इन्वेस्टमेंट की और आप लोग देख सकते हो एक लाख दो हज़ार मैंने प्रॉफिट बनाया। तो इससे आप लोगों को समझ में आ गया कि चाहे इंटरनेशनल मैच हो या टी टेन मैच हो या डोमेस्टिक मैच हो, हमारा प्रेडिक्शन दोस्तों कितना जेन्युइन, कितना धमाकेदार होता है, ठीक है ना। तो अगर आपको आज का तमिलनाडु प्रीमियर लीग का ऐसा ही कुछ प्रेडिक्शन चाहिए, आपको जानना है कि आज का इस ग्राउंड पे कितना स्कोर बन सकते हैं, कौन सा बैट्समैन, कौन सा ऑलराउंडर, कौन सा बॉलर्स को पिक करना चाहिए, किस किस को हमें मतलब कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करना है, कौन सा ऐसा खिलाड़ी है जिसको हम ट्रम्प पिक बनाकर आज भी ढेर सारा पैसा जीत सकते हैं, ये सब दोस्तों आपको हमारा इसी वीडियो से पता चलेगा। तो वीडियो को कंटिन्यू एंड तक वॉच करना, इससे आपको बहुत ही बेनिफिट मिलने वाला है। बट सबसे इंपॉर्टेंट है हमारा टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना। अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो इस वीडियो को वॉच करने के बाद चला जाना इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगा, जाकर ज्वाइन करना, क्योंकि इस मैच के रिलेटेड जो भी एंड ऑफ न्यूज़ आएगा ना, मैं अपना टेलीग्राम चैनल पर शेयर करूंगा। वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को प्रेडिक्शन दूंगा, अपना लॉजिक शेयर करूंगा, सब कुछ एक एक करके समझाऊंगा, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग आपको grand league and small league की टीम बनाना है। और मेरा जो फाइनल टीम बनता है ना, आफ्टर टॉस दोस्तों मैं अपना फाइनल टीम टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करता हूं। तो टेलीग्राम चैनल के लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर आपको मिल जाएगा, जाओ जाके फटाफट अभी से ज्वाइन करना स्टार्ट कर दो, ठीक है।
उससे पहले दोस्तों आज मैं आप लोगों को दो बहुत बड़ा ऑफर्स के बारे में बताना चाहता हूं और ये ऑफर्स आपको दे रहे हैं only on my master eleven dot com. तो आपको कुछ नहीं करना है, इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आपको माई मास्टर इलेवन की लिंक मिलेगा, लिंक पर क्लिक करो, एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो। और दोस्तों आज दो मैचेस हैं, तो फर्स्ट मैच में आपको पूरे पचास हज़ार रुपीज़ फ्री गिव अवे मिल जाएगा एंड सेकेंड मैच में भी दोस्तों आपको बिल्कुल फ्री में पूरे पचास हज़ार रुपीज़ का गिव अवे मिल जाएगा। मतलब आज का जो दोनों T twenty T N P L का मैच है ना दोस्तों, ये दो मैचेस मिला के आपको पचास पचास पूरे एक लाख रुपीस का फ्री गिव अवे प्रोवाइड कर रहे हैं। कौन सा एप्लीकेशन? My master eleven. तो फ्री में अगर आपको एक भी रुपीस मिलता है ना तो उसका फायदा जरूर उठाना, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों एंट्री फी जो होता है ना वो जीरो रुपीस होता है। अगर टीम हार भी जाएगा फिर भी दोस्तों कोई तो हमारा मतलब दुख नहीं है। तो डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा, डाउनलोड कर लो, फ्री गिव अवे पर पार्टिसिपेट करो और आप लोग भी दोस्तों फ्री में पैसा कमाते रहो। सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं वेन्यू स्टेट, ठीक है। अभी तक इस ग्राउंड पे डोमेस्टिक टी ट्वेंटी का साठ मैच खेला गया, बैटिंग फर्स्ट ने 25 मैच, बैटिंग सेकंड ने 35 मैच जीता है। तो आप लोगों को साफ साफ पता चल गया कि जो टीम सेकंड बैटिंग कर रहे है ना वो ज़्यादा मैचेस विन किया, मतलब इस ग्राउंड पे चेज करना आसान है। सो दोस्तों जो भी टीम टॉस जीतेगा वो बैटिंग सेकंड करना पसंद करेगा। क्लियर। फर्स्ट इनिंग का जो एवरेज स्कोर है वो है दोस्तों 155, मतलब एक मीडियम स्कोरिंग ग्राउंड है जहां पर दोस्तों ज़्यादा स्कोर नहीं बन रहा है। और जिस ग्राउंड पे कम स्कोर बनेगा उस ग्राउंड पे क्या करना है, हमें अपना टीम पे ज़्यादातर ऑलराउंडर एंड बॉलर्स पे फोकस करना है, सही कि नहीं। आगे जाके मैं सब कुछ और क्लियर कर दूंगा। हाईएस्ट स्कोर 209 किया गया था दोस्तों, लोएस्ट 59, ठीक है। स्कोरिंग पैटर्न देख लो, डेढ़ सौ से नीचे 26 टाइम बन चुकी है, डेढ़ सौ से लेकर एक सौ सत्तर के बीच में ग्यारह टाइम बन चुके हैं, एक सौ सत्तर से लेकर एक सौ नब्बे के बीच में चौदह टाइम बन चुके हैं, एक सौ नब्बे प्लस दोस्तों सबसे कम टाइम नौ टाइम बन चुके हैं। तो सबसे ज़्यादा टाइम दोस्तों डेढ़ सौ से नीचे, और इसीलिए मैं आप लोगों को बताया था कि लो स्कोरिंग ग्राउंड है, यहाँ पर हमें ज़्यादातर ऑलराउंडर एंड बॉलर्स पे फोकस करना पड़ेगा। अब दोस्तों मैं आप लोगों को दिखाऊंगा लास्ट फोर मैच की डाटा जो कि इसी वेन्यू पर खेला गया था, तो ध्यान से देखना। एस एम पी की टीम ने 123 10 विकेट, ठीक है। दूसरी टीम ने दोस्तों चेंज कर लिया था, तीन विकेट गया था। पेसर्स को नौ, स्पिनर को चार, ओके। फिर दोस्तों आप लोग देख सकते हो इस मैच में फर्स्ट इनिंग में बना था दोस्तों वन थ्री नाइन, नौ विकेट चला गया था। इस मैच में दोस्तों चेंज कर लिया था वन फोर्टी थ्री, ठीक है। पेसर्स को सात, स्पिनर को छः विकेट मिला था। नेक्स्ट इस मैच में दोस्तों 222 9 विकेट, इसमें 126 चेंज कर लिया था तीन विकेट, पेसर्स को पाँच, स्पिनर को चार विकेट मिला था। फिर दोस्तों फर्स्ट इनिंग में 126 8 विकेट, फिर दोस्तों इस मैच को चेंज कर लिया था, इसमें पेसर्स को पाँच और स्पिनर को चार विकेट मिला था। तो एक चीज हमें पता चल गया कि स्पिनर और पेसर्स दोनों बॉलर्स को दोस्तों यहाँ पर इक्वल सपोर्ट मिल रहे हैं। और एक सबसे इंटरेस्टिंग फैक्ट क्या है मैं आप लोगों को समझाता हूँ, और यहीं पर आप लोग इस मैच को जैकपॉट कर सकते हो जैसे कि काल वाला मैच में हम लोगों ने किया था। तो देखिए फर्स्ट इनिंग में दोस्तों एक भी ऐसा मैच नहीं रहा जहां पर डेढ़ सौ प्लस स्कोर गया लास्ट चार मैच की अगर हम बात करें।
और दोस्तों हर एक मैच में फास्ट इनिंग में 10 विकेट, 9 विकेट, 9 विकेट, 9 विकेट, ठीक है, मतलब हर एक मैच में दोस्तों फास्ट इनिंग में टीम ऑल आउट हो रहा है। तो इसी का एडवांटेज हमें उठाना है आफ्टर टॉस। आफ्टर टॉस आप सबको पता चल जाएगा कि कौन सा टीम पहले बैटिंग कर रहा है। जो भी टीम दोस्तों पहले बैटिंग करेगा उस टीम को आपको ऑल आउट कर देना है, ठीक है। 130 से या 40 इतना आप मान के चलो स्कोर, मतलब उसके अंदर दोस्तों आपको टीम को ऑल आउट कर देना है। मतलब जो टीम दोस्तों फास्ट बॉलिंग करेगा ना उस टीम से हमें ज़्यादा बॉलर्स एंड ऑलराउंडर को पिक करना पड़ेगा। मतलब जो भी मतलब चार चार ओवर बॉलिंग करता है ना सारे बॉलर्स को हमें पिक करना है, क्योंकि फास्ट इनिंग में बैटिंग करने वाला टीम का सारे विकेट जाने वाले हैं। समझ रहे हो ना लॉजिक को। सेकंड इनिंग में देख लो यार, 2 विकेट, 3 विकेट, 3 विकेट इतना ही जा रहा है। तो जो टीम सेकंड बॉलिंग करेगा उससे हमें कम ही बॉलर्स पिक करना है। आप लोग चाहो तो बॉलर्स पिक भी नहीं कर सकते हो। कल वाला मैच में भी आप लोग देख लिया, जो टीम पहले बैट किया था दोस्तों 10 विकेट चला गया था, इसी का फायदा उठाया हम लोगों ने। और मैं आप लोगों को दिखाया था कि हमारा टीम अभी भी 120 पॉइंट लीड में है, मतलब वन साइड हम जीतने वाले हैं। तो लॉजिक समझ में आ गया तो प्लीज़ यार वीडियो को एक लाइक करें और आगे बढ़े, क्योंकि अब मैं जो आप लोगों को दिखाने वाला हूँ ना पूरे यूट्यूब पर आप लोगों को कोई नहीं दिखाएगा। वो क्या है, top performance at this venue, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होने वाले मेरे भाई। तो वीडियो को एक लाइक करना, अपना दोस्तों को शेयर करना और कमेंट बॉक्स पे अपना अपना कमेंट शेयर करना, ठीक है। एन जगदीशन ने 15 मैच खेला और 650 रन बनाया दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है आज का मैच में। बाबा ने 10 मैच खेला और 350 रन बनाया, तो 35 का एवरेज दोस्तों, अच्छा पिक बनेगा ना। फिर दोस्तों बाबा अपराजित की अगर हम बात करें, 14 मैच खेला दोस्तों, 378 रन बनाया, ठीक ठाक पिक बन जाएगा, ठीक है। फिर राहिल शाह दोस्तों 15 मैच खेल के 12 विकेट, एक एवरेज पिक, पिक कर सकते हो, चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो। नेक्स्ट वरुण चक्रवर्ती 9 मैच खेला दोस्तों, इंटरनेशनल प्लेयर है, 9 विकेट निकाला, इसको तो हमें छोड़ना नहीं है। तो देखिए इस पर से क्या पता चला कि जगदीशन को हमें पिक करना है, दोनों बाबा को हमें पिक कर लेना है, फिर दोस्तों वरुण को पिक करना है। 1 2 3 4, एक फैंटेसी टीम बनाने के लिए हमें चाहिए पूरे के पूरे 11 खिलाड़ी, साथ में कैप्टन और वाइस कैप्टन। तो यहीं से हमें 4 प्लेयर्स के बारे में पता चल गया, बचा हुआ 7 खिलाड़ी एंड कैप्टन, वाइस कैप्टन और ट्रम्प पिक कैसे सिलेक्ट करना है, इस वीडियो से आप लोगों को सब कुछ पता चल जाएगा। तो आपको क्या करना है, एक ही काम करना है, वो है दोस्तों वीडियो को कंटिन्यू वॉच करना है, ठीक है। अब हम चेक करेंगे हेड टू हेड की बैटल। तो मेरे भाई अभी तक दोनों टीम्स के बीच में टोटल 8 मैच खेला गया, ठीक है। और दोस्तों सुपर की टीम ने दोस्तों 6 मैच जीता है, चेपॉक सुपर की टीम ने, और दूसरी टीम ने दोस्तों आप लोग देख सकते हो ओनली 2 मैच जीता है। तो अब आप लोग खुद ही कमेंट करके बताओ ना यार कि आज का इस मैच कौन सा टीम जीत सकती है। तो ऑब्वियसली मेरा जो दोस्तों वोट रहेगा वो स्टेट के अकॉर्डिंग सुपर चेपॉक की साइड से कि आज CSG की टीम जीत सकते हैं, ठीक है।
अगर आपका भी प्रेडिक्शन सुपर की तरफ है तो आपको इतना मान के चलना है कि जो टीम मैच को विन करेगा उससे हमें ज़्यादा प्लेयर्स लेना है, सात आठ प्लेयर उससे तो हमें लेना ही पड़ेगा। जो टीम मैच को हारते हैं उससे दोस्तों हम तीन या चार प्लेयर्स को पिक करने चले। तो इस साइड से कौन सा तीन से चार प्लेयर और इस साइड से कौन सा सात से आठ प्लेयर्स को हम पिक करेंगे वो जानना सबसे इंपॉर्टेंट है। तो वो भी दोस्तों आपको इसी वीडियो से पता चलने वाला है। वीडियो हालांकि थोड़ा लंबा हो सकते हैं बट इतना कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगा ना एक टीम बनाने के लिए आपको दोस्तों, मतलब आप ऐसे मतलब टीम बना सकते हो, ठीक है ना। तो अब हम चेक करेंगे लास्ट तीन हेड टू हेड की डाटा। एक एक डाटा दोस्तों आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट मैच में 138 गया था दोस्तों और इस मैच को चेंज कर लिया था। देखो यहाँ पर भी 200 से 200 सॉरी 150 से नीचे स्कोर बना है। इसमें आर विवेक का स्कोर था, मानी का स्कोर था, फिर दोस्तों मोनिस ने दो विकेट लिया था और सिंह ने एक विकेट लिया था। दूसरी टीम की तरफ से गांधी, जगदेशन, फिर सोनू यादव, फिर दोस्तों सिद्धार्थ ने एक विकेट लिया था। अब देख लो दूसरा मैच में भी दोस्तों 103 पे ऑल आउट और आप लोग देख सकते हैं इस मैच को भी चेंज कर लिया था। इसमें जगदेशन दोस्तों फिर है, कौशिक गांधी फिर है दोस्तों और और कॉमन प्लेयर कोई नहीं है। इसमें दोस्तों 150 प्लस स्कोर गया था, इसमें फिर कौशिक का नाम है दोस्तों, फिर दोस्तों जगदीशन का नाम है, ठीक है। तो आप लोगों को मैं हेड टू हेड का डाटा इसलिए दिखाया कि चाहे वेन्यू की बात करें चाहे हेड टू हेड की बात करें दोस्तों, डेढ़ सौ से नीचे ये स्कोर बन रहा है। जो भी टीम फास्ट बैटिंग कर रहा है आप लोग देख लो ना, वो टीम दोस्तों मैच को हार रहा है। तो ये और एक सबूत है इनका, ठीक है। अब हम दोस्तों चेक करेंगे क्या रहेगी दोनों टीम्स की प्रोबेबली प्लेइंग इलेवन, साथ ही साथ हर एक खिलाड़ी की ऑल ओवर करियर की स्टेट हम चेक करने वाले हैं, रिसेंट मैच की फर्स्ट एंड सेकंड इनिंग की data, head to head and venue की डाटा। तो इतना कुछ जानने के बाद आप खुद ही पता लगा सकते हो कि आज इस प्लेयर को लेना है या ड्रॉप करना है। तो वीडियो को कंटिन्यू वॉच करें ताकि आपको एक एक इन्फॉर्मेशन अच्छे से मिल सके। शिवम सिंह की अगर हम बात करें, दो मैच खेला अपना करियर में, सत्ताईस का एवरेज है, दोनों इनिंग्स में दोस्तों सेकंड में बैटिंग किया था, सेकंड इनिंग में, ठीक है। तो दोस्तों एक एवरेज पिक बन जाएगा। बाकी अगर हम बात करें दोस्तों बिमल कुमार की, अपना करियर में चार मैच खेला और लास्ट दो मैच में देख लो यार कुछ भी डाटा नहीं है, ठीक है, पंद्रह का ओनली एवरेज है। तो ये दोनों खिलाड़ी दोस्तों एवरेज पिक बनेगा, आप लोग चाहो तो इन दोनों खिलाड़ी को ड्रॉप ही कर दे सकते हो। फिर एस अरुण चौदह मैच खेला दोस्तों, चौदह की एवरेज है और फास्ट इनिंग में उतना खास नहीं है, सेकंड इनिंग में दोस्तों एवरेज है, वेन्यू हेड में दोस्तों एवरेज है, तो ये भी दोस्तों एक एवरेज पिक बनेगा। इंद्रजीत की अगर हम बात करें, थर्टी नाइन मैच खेला, तीस का एवरेज दोस्तों, ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, खास करके ये सेकेंड इनिंग में अच्छा करते हैं और इस पर्टिकुलर वेन्यू में भी दोस्तों अच्छा किया, तो एक इंपॉर्टेंट पिक बन जाएगा दोस्तों इंद्रजीत, जिसको हमें टीम पर लेके चलना है। देखिए बॉस, लो स्कोरिंग ग्राउंड है, इसमें हम ज़्यादातर ऑलराउंडर एंड बॉलर्स पे फोकस करेंगे, ओके ना।
आदित्य गणेश बत्तीस मैच खेला, इकतीस का एवरेज है दोस्तों। फास्टिंग में भी ठीक ठाक है, सेकंड इनिंग में थोड़ा एवरेज है, वेन्यू एंड हेड में ठीक ठाक है, तो ये भी दोस्तों हमारे टीम पे होना जरूरी है। नेक्स्ट प्लेयर आप लोग मिल जाएगा दोस्तों एम सारथ, इन्होंने दो मैच खेला यार, पांच रन बनाया है, कुछ भी डाटा नहीं है तो इसको हम सीधा ड्रॉप कर देते हैं। देखिए बॉस, इस टीम से हम सिर्फ तीन या चार प्लेयर पिक करेंगे, ध्यान में रखना। और प्लेयर्स देखकर ही आपको लग रहा है ना कि इनका टीम कितना कमजोर है, और इनका टीम अगर पहले बैटिंग करेगा तो भाई मुझे लग रहा है कि एक सौ दस में खत्म हो जाएगा, एक सौ दस में ऑल आउट हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट हम देखेंगे दोस्तों एस भाटी, इन्होंने दो मैच खेला मेरे भाई और पांच विकेट निकाल लिया, तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक बनने वाले दोस्तों, इसको तो छोड़ना नहीं है एज ए बॉलर। फिर दोस्तों हम बात करेंगे रविचंद्र अश्विन, इनके बारे में तो कुछ बता ही मत यार, पंद्रह मैच खेल के बीस विकेट है, हर एक मैच में दो तीन करके विकेट निकाल रहे हैं, तो इसको दोस्तों हमें पिक करना है, इंपॉर्टेंट पिक बनने वाले है हमारे लिए, ठीक है। नेक्स्ट प्लेयर की तरफ हम आगे बढ़ते हैं, आप लोगों को मिल जाएगा बी कुमार, जिन्होंने दो मैच खेला और कुछ भी नहीं कर पाया, तो ड्रॉप कर दो। फिर आप लोगों को मिल जाएगा दोस्तों एम मथिभानन, तो इन्होंने सोलह मैच खेला, पंद्रह विकेट लिया। आप देख लो फास्टिंग में दोस्तों इनका जो डाटा है ना उतना खास नहीं है, एक विकेट एक विकेट और तीन मैच में जीरो, बट सेकेंड इनिंग में देख लियो यार एक दो एक जीरो तीन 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 करके विकेट लिया है इन्होंने, तो ये सेकेंड इनिंग में दोस्तों इंपॉर्टेंट बनेगा। कौन सा प्लेयर? एम मथिभानन, ठीक है। तो इसीलिए दोस्तों मैं आप लोगों को फार्स्ट एंड सेकेंड इनिंग अलग अलग करके दिखा रहा हूँ। वरुण चक्रवर्ती यार देख लिया, फास्ट इनिंग हो या सेकेंड इनिंग हो या हेड टू हेड हो या वेन्यू हो, चारों तरफ से इन्होंने कमाल कर दिया, तो एक इंपॉर्टेंट पिक बनने वाला है। चाहो तो इसको कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो, क्या पता आज भी दो तीन विकेट निकाल दे। दूसरी टीम के तरफ से जो टीम विन करेगा हमें लग रहा है उसकी तरफ से हम अगर देखें तो दोस्तों पी रंजन, तो देखिए इनका डाटा कुछ भी हो हमें इसको पिक करना है, क्योंकि ये एक कमजोर टीम के साथ आज मैच खेलने वाला है। हो सकता है कि दोस्तों बड़ा इनिंग्स खेल जाए, इनके साइड से टॉप ऑर्डर को तो हमें फील करके चलना पड़ेगा। फिर जगदसन, ये भी कैसे दोस्तों हो, इनका भी कैसा भी रिकॉर्ड है, ये दो खिलाड़ी को हमें पिक करना है जो कि इनका टॉप थ्री बैट्समैन रहेगा ना, तीनों खिलाड़ी को हमें पिक करना पड़ेगा। फिर नंबर तीन पे आप लोग मिल जाएगा संतोष शिव, चौदह मैच खेल के दोस्तों सत्रह का एवरेज है, ठीक ठाक है, खास करके सेकेंड इनिंग में ये ज़्यादातर इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। नेक्स्ट आप लोग मिल जाएगा दोस्तों बाबा अपराजित, इन्होंने 46 मैच खेला है दोस्तों, 45 का एवरेज है, कमाल की दोस्तों प्लेयर है, कभी कभार बॉलिंग भी कर लेते हैं, जब जब इन्होंने बॉलिंग किया दोस्तों अच्छा खासा विकेट भी निकाल लिया, तो ये भी दोस्तों हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक बनने वाला है, चाहो तो इसको वाइस कैप्टन के लिए ट्राई कर सकती हो। एस संजय यादव की अगर हम बात करें, 46 मैच खेल के दोस्तों सैंतीस का एवरेज है और 21 विकेट लिया है। ये भी दोस्तों आप लोग देख सकते हो, रिसेंटली इनका भी डाटा काफ़ी कमाल किया दोस्तों, 100 प्लस भी स्कोर है, 70 है, सत्तासी है और दोस्तों बॉलिंग भी कर रहे हैं, तो मेरे हिसाब से कैप्टन के लिए एक बेस्ट बढ़िया ऑप्शन बन जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट दोस्तों यू शशिदेव, इनका डाटा दोस्तों ओनली फास्टिंग में अच्छा है, 23, 45, 65 एंड 58 और सेकंड में चार रन, एक रन, पंद्रह रन, एक रन, पंद्रह रन। तो सेकंड इनिंग में ड्रॉप कर दो, फास्टिंग में पिक करो। भाई अगर कुछ समझ में आ रहा है, वीडियो से इन्फॉर्मेटिव लग रहा है तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और आगे बढ़े। एस हरीश कुमार जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट बॉलर साबित होने वाला आज का मैच में भी 51 मैच खेला इन्होंने, 57 की विकेट है। बट इनका भी एक दोस्तों गजब का रिकॉर्ड देख लिया, फास्ट इनिंग में हर एक मैच में दोस्तों जीरो जीरो है और मैक्सिमम और मिनिमम बात करें तो दोस्तों इनको एक ही विकेट मिला है। सेकंड इनिंग में दोस्तों इंपॉर्टेंट बन जाएगा, हेड भी इंपॉर्टेंट है, वेन्यू में दोस्तों कमाल करके रखा है, तो वेन्यू के देखते हुए दोस्तों इसको तो आज हमें ड्रॉप ही नहीं करना है। नेक्स्ट आप लोग मिल जाएगा आर रोहित, ये दोस्तों पार्ट टाइमर बॉलर है, तो ओनली इसको ग्रैंड लीग में ट्राई करना, क्योंकि दोस्तों ये जब जब इनको बॉलिंग मिलता है ना दो तीन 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 करके विकेट ले रहे हैं। अगर आपको स्मॉल लीग में एक ट्रम्प पिक चाहिए, रिस्क लेना का अगर दम है तो दोस्तों आर रोहित को आप लोग स्मॉल लीग में भी as a trump pick try कर सकते हो, क्योंकि इनको पार्ट टाइम के लिए दोस्तों कभी भी बुला सकते हैं। फिर दोस्तों लोकेश राज अपना करियर में ग्यारह मैच खेल के तेरह विकेट लिया है, फास्ट एंड सेकेंड इनिंग दोनों इनिंग्स में गजब है, हेड में दोस्तों बढ़िया है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक बनने वाले हैं मेरे भाई। और साथ में ना ग्रैंड लीग में इसको कैप्टन सीबीसी जरूर ट्राई करना, क्योंकि बॉलर्स को सपोर्ट मिल रहा है, तीन विकेट ले लिया तो कैप्टन के काम कर जाएगा। ये एक एक में छोड़ छोड़ के ना तीन तीन विकेट लेके रखा है, इसलिए मैं बात कर रहा हूँ। फिर आप लोगों को दोस्तों मिल जाएगा एम सिलम बरम, ठीक है, सैंतीस मैच में चालीस विकेट, ये भी दोस्तों गजब का बॉलर है यार, देख लो हर एक मैच में विकेट है, तो ये भी दोस्तों इंपॉर्टेंट पिक बनने वाला है, ठीक है। इनके साइड से जितना मैक्सिमम हो सके दोस्तों बॉलर्स को पिक करना, और इनके साइड से ऐसा बहुत सारा बॉलर्स है जो कि अच्छा खासा परफॉर्म कर देते हैं। आप देखिए इन्होंने भी दोस्तों तीन मैच खेला, दो विकेट लिया है, बट लोगों का फोकस इन पर नहीं है, इनका जो सिलेक्शन रहेगा मेरे हिसाब से बहुत ही लो रहेगा। तो ग्रैंड लीग में दोस्तों इसको भी जरूर ट्राई करना, हो सकते है कि आज भी ये दो विकेट ले ले और आपको वन साइडेड मिनी जीएल तक विन करा दे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों ग्राउंड इन्फॉर्मेशन मैंने बात कर ली, प्लेयर्स की स्टेट बात कर ली, हर एक प्लेयर्स के बारे में आप लोगों को डिटेल में बताया। अब हम चेक करेंगे प्लेयर बैटल, तो ध्यान से देखना। भी कुमार को एर राज ने आउट नहीं कर पाया, रोहित ने आउट नहीं कर पाया दोस्तों एस कुमार को, एस अरुण को, एस अरुण को दोस्तों एच कुमार ने भी आउट नहीं कर पाया, साहो ने आउट किया। तो ग्रैंड लीग में दोस्तों आप लोग चाहो तो एस अरुण को कैप्टन नहीं तो वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो कुछ टीम में। इंद्रजीत को दोस्तों साहो ने आउट किया है, कुमार ने नहीं कर पाया, रोहित ने दोस्तों नहीं कर पाया, इसलिए इंद्रजीत का भी दोस्तों चलने का बहुत ज़्यादा चांस है। गणेश का दोस्तों रोहित ने आउट किया, कुमार ने दोस्तों आउट नहीं कर पाया। तो बॉलर्स में से दोस्तों अगर हम बात करें तो ये तीनों बॉलर्स इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। बैटिंग से दोस्तों इंद्रजीत और दोस्तों अरुण, ये दो बॉलर्स दोस्तों इंपॉर्टेंट हमारे लिए होने वाले हैं। दूसरी अगर हम दोस्तों टीम का अगर प्लेयर बैटल देखें, जगदीशन के दोस्तों सी अरुण ने आउट किया है, अस्सी ने नहीं कर पाया दोस्तों, एस कुमार ने किया। तो जगदीशन के दोस्तों ग्रैंड लीग की कुछ टीम में ऑब्वियसली ड्रॉप करना। फिर दोस्तों बाबा अपराजित को आ, कुमार ने नहीं कर पाया दोस्तों, और उनने किया है एक बार, और दोस्तों फिर आ, बाबा को दोस्तों एस अरुण ने नहीं कर पाया। तो दोस्तों बाबा को भी ग्रैंड लीग में कुछ टीम में कैप्टन जरूर ट्राई करना। और एस यादव को दोस्तों देख सकते हो किसी भी बॉलर्स ने आउट नहीं किया, इसलिए मैं आप लोग पहले ही बताया था कि S Yadav best captain vice captain साबित होने वाले हैं।
अब दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊंगा बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन। एक तो वरुण चक्रवर्ती दोस्तों इंटरनेशनल, इसलिए मैंने इसका नाम पहले रखा, अश्विन भी इंटरनेशनल प्लेयर इसलिए रखा। बाबा अपराजित को ट्राई कर सकती है, इंद्रजीत को भी ट्राई कर सकते हो, जगदीश को ट्राई कर सकती हो। और जैसे कि मैं बार बार आप लोगों को बताया कि एस सोनू यादव बहुत इंपॉर्टेंट पिक होने वाले दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी। इनके अलावा अगर बात करें तो ये दोस्तों पांच ऑप्शन मैं आप लोगों को दे रहा हूँ। अगर आप लोग सोनू को दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर रहे हो तो अश्विन नहीं तो वरुण को आप लोग और मतलब कैप्टन नहीं तो वाइस कैप्टन ट्राई कर लेना है स्मॉल लीग के लिए। तो दोस्तों सारे के सारे डाटा मैं आप लोगों को समझा दिया, प्रोवाइड कर दिया। तो आप आप लोग सोच रहे हो कि भाई टीम कहाँ पर है, तो देखिए बस आफ्टर टॉस मैं अपना टीम प्रोवाइड करता हूँ अपना टेलीग्राम चैनल पर, ओके ना। उसका रीज़न क्या है मैं आप लोगों को और एक बार बताना चाहता हूँ। देखिए मैं आप लोगों को प्रेडिक्शन करके दिया कि जो टीम टॉस जीतेगा वो बॉलिंग फास्ट करना पसंद करेगा, जो टीम पहले बैटिंग करेगा वो ऑल आउट हो सकते हैं। तो मुझे भी अभी नहीं पता है, आप लोगों को नहीं पता कि कौन सा टीम टॉस जीतेगा। तो टॉस के ऊपर मैच का बहुत कुछ डिपेंड कर रहा है। तो बेस्ट होगा कि आपने वीडियो को देख लिया, आप चला जाओ इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाओ, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, यहीं पर मिलते हैं यार आफ्टर टॉस, यहीं पर मैं अपना फाइनल टीम प्रोवाइड कर दूंगा।